नमस्कार मित्रों, मैं रविंद्र पवार आपका Rp study Point में स्वागत करता हूं। मित्रों, ये हमारा Physics की सीरीज़ का पहला पार्ट है। इस सीरीज़ में मैं आपको Physics के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड Question 500 कराऊंगा जो कि पिछले एग्जामों में पूछे गए। ये पहला पार्ट है। इस पार्ट में मैं महत्वपूर्ण 30 क्वेश्चन लेके आया हूँ। आइए जानते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, मायोपिया दोष के निवारण के लिए किस लेंस का उपयोग करते हैं, है ना। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अवतल लेंस। यहाँ शब्द आया मायोपिया, तो मायोपिया मीन्स होता है निकट दृष्टि दोष। अब अवतल लेंस की बात करें तो इस प्रकार से अवतल लेंस होता है जिसके दोनों सिरे मोटे होते हैं या बीच वाला भाग पतला होता है। ये अवतल लेंस अनंत से आने वाली प्रकाश किरणों को इस प्रकार से ऐसे फैला देता है, इसी कारण इसको डाइवर्जिंग मिरर या अपसारी दर्पण के नाम से भी जानते हैं। Question नंबर टू, आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आइरिस। इसे हम हिंदी में बोलेंगे पुतली, जो कि आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। अब ऑप्शन नंबर ए अगर देखें रेटिना, तो रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है। Option number B film, film पर भी प्रतिबिंब बनता है, परंतु फिल्म कैमरे में होती है। ऑप्शन नंबर डी कॉर्निया, नेत्रदान में कॉर्निया का दान किया जाता है। Question नंबर तीन, आंख में प्रतिबिंब किस भाग पर बनता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number A retina. Retina पर प्रतिबिंब बनता है जो कि एक बटे दस सेकेंड के लिए बनता है। Question नंबर चार, एक फेदम में कितने मीटर होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा, आ जाएगा option number C 1.28 metre. Question number पाँच, निम्न में से किस रंग की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number B, option number B बैंगनी रंग की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है। यहाँ शब्द आया तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य मीन्स होता है कि तरंग द्वारा चली गई दूरी। तरंग दैर्ध्य का मात्रक है मीटर। यही आता है कि सबसे अधिक किसकी तरंग दैर्ध्य होती है, तो ऑप्शन नंबर ए लाल इसका सही आंसर आता। इसी कारण खतरे का सिग्नल लाल रंग का होता है, लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है।
Question नंबर छः, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति कहाँ सबसे कम होती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मध्य में इसकी आकर्षण शक्ति सबसे कम होती है और इसके दोनों किनारे पर इसकी आकर्षण शक्ति सबसे अधिक होती है। अगर कोई चुंबक है, इस ये अगर कोई चुंबक है, अगर ऐसा लटका है तो इसके दोनों सिरे एक एन ध्रुव और एक एस ध्रुव, ये दोनों मिलकर के एक उत्तर दिशा और एक दक्षिण दिशा को दर्शाएगा। चुंबक निकिल, कोबाल्ट और आयरन धातु को आकर्षित करता है। Question नंबर सात, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए गॉस, जो कि चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है। इसका सीजीएस मात्रक है चुंबकीय क्षेत्र का। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई जो मात्रक है यह है टेस्ला। यहाँ ऑप्शन के हिसाब से इसका आंसर आ जाएगा option number A gauss. Question number आठ, चालकता का मात्रक क्या है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number C siemens. Siemens या इसी को हम बोलते हैं महो, या इसी को हम बोल सकते हैं ओम इनवर्स, जो कि प्रतिरोध के वितरण को चालकता कहते हैं। Question नंबर नौ, एक ग्राम जल का तापमान एक फ़ारेनहाइट बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number D C H U. C H U का फुल फॉर्म है सेंट्रीगेटेड हीट यूनिट, जो कि ऊष्मा का मात्रक है। Question नंबर दस, जल का ट्रिपल पॉइंट तापमान कितना होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number A two seven three point one six kelvin. अब यहाँ शब्द आया ट्रिपल पॉइंट। ट्रिपल पॉइंट से तात्पर्य है कि ऐसा तापमान जिस पर जल ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्था में रह सकता है। Question नंबर ग्यारह, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम कार्य करता है। अब यहाँ आया कि हाइड्रोजन बम शब्द, हाइड्रोजन बम की खोज एक वैज्ञानिक थे, इनका नाम था एडवर्ड टेलर, इन्होंने हाइड्रोजन बम की खोज की थी। Question नंबर बारह है, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number C, Benjamin Franklin ने तड़ित चालक का आविष्कार किया। अगर ऑप्शन नंबर एक देखा जाए रॉबर्ट ओपनहाइमर, तो इन्होंने परमाणु बम की खोज की। Option number B Wernher von Braun, इन्होंने प्रक्षेपास्त्र की खोज की थी।
Question नंबर तेरह, पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रिटर नामक वैज्ञानिक ने पराबैंगनी किरणों की खोज की। यहाँ शब्द आया कि पराबैंगनी किरणें, तो पराबैंगनी किरणें विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है। ऐसी तरंगे जिनके संचरण के लिए किसी प्रकार की माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, उन्हें हम विद्युत चुंबकीय तरंग कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो देखा जाए, बेकुरल, इन्होंने गामा किरणों की खोज की थी। ऑप्शन नंबर बी रॉन्टजन, इन्होंने एक्स किरणों की खोज की। ऑप्शन नंबर डी न्यूटन, इन्होंने दृश्य किरणों की खोज की। ये सभी किरणें विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। Question नंबर चौदह, प्रक्षेपास्त्र की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number B Wernher von Braun ने प्रक्षेपास्त्र की खोज की थी। Question नंबर पंद्रह, Question नंबर पंद्रह है, जब दो हल्के नाभिक मिलकर एक भारी नाभिक बनाते हैं तो इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नाभिकीय संलयन कहते हैं। अब जो हल्के नाभिक है, ये हल्का नाभिक है, दोनों हल्के नाभिक ये आपस में क्रिया करके एक बड़ा नाभिक बनाते हैं, तो इस क्रिया को हम बोलते हैं नाभिकीय संलयन की क्रिया। सूर्य की जो ऊर्जा पृथ्वी पर आती है वो नाभिकीय संलयन की क्रिया के कारण ही आती है। Question नंबर सोलह, लेंज का नियम है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऊर्जा संरक्षण का नियम है। Question नंबर सत्रह, अवतल दर्पण में जब वस्तु को फोकस पर रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनंत पर बनेगा। अब हम बात करते हैं कि अवतल दर्पण इस टाइप से होता है, इसकी इधर पॉलिश किया हुआ होता है, ये इसका फोकस होता है, ये वक्रता केंद्र होता है, तो इधर से ये ऐसा अनंत पर इसका प्रतिबिंब बनेगा। Question नंबर अठारह, निम्न में से कौन आवर्धक लेंस कहलाता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तल लेंस है, जिन्हें हम आवर्धक लेंस कहते हैं। अब उत्तल लेंस का डायग्राम देखें तो इस टाइप से होता है, जिसके दोनों किना, ऊपरी किनारा और निचली किनारा पतला होता है, जो बीच वाला भाग है मोटा होता है। ये उत्तल लेंस अनंत से आने वाली किरणों को एक बिंदु पर ऐसे एकत्रित कर देता है, इधर से जितनी किरणें आती है उनको एक बिंदु पर एकत्रित कर देता है। इसी कारण इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। Question नंबर उन्नीस, दर्पण में प्रकाश के किस नियम का उपयोग होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, परावर्तन। दर्पण में परावर्तन के नियम का उपयोग होता है। यहाँ शब्द आया परावर्तन, तो ये कोई दर्पण है, इधर से प्रकाश की किरणें आएगी और इस दर्पण से परावर्तित होकर के उसी माध्यम में लौट जाएगी, इसे हम बोलते हैं परावर्तन। सभी दर्पण इस परावर्तन के नियम के आधार पर ही कार्य करते हैं।
Question नंबर 20, लेंस में प्रकाश के किस नियम का उपयोग होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अपवर्तन। अब यहाँ शब्द आया अपवर्तन। जब कोई प्रकाश की किरणें एक माध्यम से अगर दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पथ से विचलित हो जाती है, इसे हम बोलते हैं अपवर्तन। Question नंबर 21, अगर मेक संख्या का मान एक से कम है तो वायुयान की चाल क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सबसोनिक। यहाँ शब्द आया मेक संख्या, तो मेक संख्या के द्वारा वायुयान की गति का निर्धारण किया जाता है। अगर मेक संख्या का मान एक है तो वायुयान की गति सबसोनिक कहलाती है। अगर मेक संख्या का मान एक से अधिक है तो वायुयान की गति सुपरसोनिक कहलाती है। अगर मेक संख्या का मान पाँच से अधिक है तो वायुयान की गति हाइपरसोनिक कहलाती है। Question नंबर बाईस, तीन मूल रंग कौन से है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाल, हरा एवं नीला। इन्हें हम प्राथमिक रंग के नाम से भी जानते हैं। मूल रंग से तात्पर्य है कि ऐसे रंग जिन्हें किसी अन्य रंग के मिश्रण से नहीं बनाया जा सकता, इन्हें हम मूल रंग कहते हैं। Question नंबर तेईस, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गैसों का दाब ज्ञात किया जाता है मैनोमीटर के द्वारा। Question नंबर चौबीस, मृग तृष्णा किसका उदाहरण है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। यहाँ शब्द है मृग तृष्णा, या इसे हम रेगिस्तान की मरीचिका या के नाम से भी जानते हैं। Question नंबर 25, लेजर का आविष्कार किसने किया था? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number D, T H Menon. इसका पूरा नाम है थियोडर मेनन। Question नंबर 26, परमाणु बम का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर परमाणु बम कार्य करता है और परमाणु बम की खोज रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने की थी। नाभिकीय विखंडन, यहाँ शब्द है नाभिकीय विखंडन, तो इस क्रिया में एक जो बड़ा नाभिक है वो छो-, दो छोटे छोटे नाभिक में या दो से अधिक नाभिकों में टूट जाता है, इसे हम नाभिकीय विखंडन कहते हैं। Question नंबर 27, रात्रि के समय तारों का टिमटिमाना किसका उदाहरण है? तो इसका सही आंसर आ, आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अपवर्तन के समय के कारण रात्रि में तारे टिमटिमाते हैं। Question नंबर 28, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number C, Archimedes. Law of floating या इसे हम बोलते हैं तैरने के नियम।
Question नंबर उनतीस, लेंस की क्षमता का मात्रक है। तो लेंस की क्षमता का जो मात्रक है ऑप्शन नंबर बी डायोप्टर, इसका सही आंसर आ जाएगा। Question नंबर तीस, वाहनों के हेडलाइट में किसका उपयोग होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अवतल दर्पण का उपयोग वाहनों के हेडलाइट में होता है। अगर हम ऑप्शन नंबर बी बोल की बात करें उत्तल दर्पण, तो पीछे के जो दृश्य को देखने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग होता है। एक क्वेश्चन फॉर you, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, अबिन अबिंदुकता या दृष्टिविषम दोष के निवारण के लिए किस लेंस का उपयोग करते हैं? इसका आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर बताना है। तो दोस्तों, ये हमारा पहला पार्ट था। इस पहले पार्ट में कुल तीस क्वेश्चन थे। इस सीरीज में मैं महत्वपूर्ण आपको 500 क्वेश्चन हल कराऊंगा। Thanks for watching this video.